हेलो गाइस, आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Bluestacks 5 में fail to read configuration file को कैसे फिक्स करते हैं। तो यार सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये प्रॉब्लम आती क्यों है। तो यार जब भी आप अपने सिस्टम में Bluestacks 5 को इंस्टॉल करते हैं तो वो इंस्टॉलेशन प्रोसेस कंप्लीट नहीं होता, लेकिन काफ़ी हद तक जो फाइल है वो आपके सिस्टम में रह जाती है। और जब आप दोबारा Bluestacks 5 को इंस्टॉल करते हैं अपने सिस्टम में तो वो यार अच्छे से एक्सट्रैक्ट नहीं हो पाता है, क्योंकि यार वैसे फाइल पहले से ही एक्सिस्ट होती है और ऐसे में प्रॉब्लम हो जाता है। तो आपको करना क्या है, आपको यार सिंपल सा प्रोसेस है, जो Bluestacks 5 है उसको कम्प्लीटली अपने पीसी से हटाना है। यार आप अनइंस्टॉल तो कर दोगे लेकिन कम्प्लीटली वो हटेगा नहीं। तो अब यार सेटिंग देख लेते हैं क्या क्या करना है अपने को। तो गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यार आपको बता दूं कि मैं अपने चैनल पे डेली शाम को सात बजे कस्टम गिवअवे और रिडीम कोड गिवअवे करता हूं, तो यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो गाइस अब चलते हैं वीडियो की ओर। तो सबसे पहले आपको क्या कर लेना है, आपको रन खोल लेना है। तो रन खोलने के लिए आपको अपने कीबोर्ड में विंडोज़ प्लस आर इस बटन को प्रेस करना है। जैसे ही इस बटन को प्रेस करेंगे तो रन खुल जाएगा। और यार जैसे ही रन खुलता है तो आपको यहाँ पे सर्च करना है परसेंटेज टेम्प परसेंटेज, ठीक है, इतना सर्च करना है आपको और ओके कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको जितनी भी फाइल दिख रही होगी ये सारे फाइल को आपको डिलीट कर देना है। तो कंट्रोल ऑल करना है और शिफ्ट डिलीट, ठीक है, और इसको परमानेंट डिलीट कर देना है और कंटिन्यू कर देना है। तो गाइस जैसे ही टेम्प फाइल आपकी सारी डिलीट हो जाती है, खासकर Bluestacks से रिलेटेड फाइल यार एकदम से डिलीट होनी चाहिए। और यहाँ पे यार टेम्प फाइल मैं अभी खोल के रखा हूँ और यहाँ पे तीन चार फाइल है जो बिल्कुल भी डिलीट नहीं हो रही है। तो जो फाइल डिलीट नहीं हो रही है उसको रहने दीजिए, लेकिन Bluestacks से रिलेटेड सारी फाइल टेम्प से डिलीट कर दीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपना ब्राउजर खोलना है और ब्राउजर खोलते ही यहाँ पे सर्च करना है B T S cleaner for Bluestacks 5। Okay, यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा how to install Bluestacks 5 completely from your PC, ठीक है, इसे क्लिक करना और इसके बाद स्क्रॉल डाउन करना। और स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पे दिखेगा for Bluestacks 5 beta download and run this Bluestacks cleaner, ठीक है। तो इस चीज़ को आप क्लिक कर लीजिए। उसके बाद आपका यहाँ पे Bluestacks क्लीनर डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पे डाउनलोड्स में आप चेक कर सकते हैं Bluestacks क्लीनर, ठीक है। तो बी एस टी क्लीनर दिख रहा होगा, इसे यार क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपका Bluestacks क्लीनर रन हो रहा है, तो इसे यस कर दीजिए। तो जैसे ही इसे यस करेंगे तो ये process has been finished, please try download the latest Bluestacks app player from W W W dot BlueStacks dot com and installing it, thank you, ठीक है। तो यार ये जो हमारा Bluestacks 5 है वो हमारे पीसी से कम्प्लीटली डिलीट हो चुका है। ओके, अब क्या करना है, अब जो अपने को Bluestacks 5 डाउनलोड करना है इनके ऑफिशियल साइट से करना है। आप यार Bluestacks 5 को इधर उधर से बिल्कुल भी डाउनलोड मत करिए, Bluestacks 5 बस सर्च करिए, यहाँ पे Bluestacks 5 एंड्रॉइड एमुलेटर दिख जाएगा Bluestacks डॉट कॉम में, तो उसे ओपन कर लीजिए। और इसके बाद यहाँ पे डाउनलोड Bluestacks 5, इतना करेंगे तो यहाँ पे इसका सेटअप इंस्टॉल हो जाएगा। बस यार करना क्या है, यहाँ पे डाउनलोड्स में जाना है और जैसे ही सेटअप इंस्टॉल हो जाता है इसे नॉर्मल इंस्टॉल कर लेना है और यार आपका जो BlueStacks 5 है इंस्टॉल हो जाएगा और ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन यार ये प्रॉब्लम अभी भी सॉल्व नहीं हो रही है, तो इसका मतलब यार अभी भी BlueStacks 5 के कुछ फाइल आपके सिस्टम में बचे हुए हैं। अब यार इसका सिंपल सा सॉल्यूशन है, आप अपने पीसी को रीसेट कर दीजिए। जैसे ही आप अपने पीसी को रीसेट करेंगे तो आपके पीसी से जितने भी फाइल हैं, ठीक है, सारे फाइल आपके पीसी से डिलीट हो जाएंगे और इसके बाद आप BlueStacks 5 को डाउनलोड करेंगे तो ये प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आएगी। लेकिन यार ध्यान रखना, रीसेट करने से पहले यार जो फाइल है, जो भी इंपॉर्टेंट फाइल्स है आपकी, उसे कॉपी कर लेना हार्ड डिस्क में और उसके बाद ही रीसेट करना। तो गाइस I hope यार आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। अगर यार आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो प्लीज़ यार वीडियो में ज़रूर बताइए, कमेंट सेक्शन में बताइए कि यार प्रॉब्लम सॉल्व हो गया और कौन सा मेथड यार बेसिकली वर्क कर रहा है। जो डिलीट करने वाला मेथड है उसी से काम हो जा रहा है या फिर आपको यार पीसी को रीसेट भी करना पड़ रहा है। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।